हेलो UKG CLASS, आज हम आपकी फन विद एक्टिविटी का वर्क स्टार्ट कर रहे हैं। तो जल्दी से आप अपनी fun with activity book open करेंगे। जैसा आपको स्क्रीन पे नजर आ रहा है, this is your fun with activity book. तो जल्दी से अपनी बुक्स ओपन करेंगे and take a pencil with you. Okay class. Now class, ये आपके लिए थोड़ा सा नया टॉपिक है, वन और मैनी। It means जब हमारे पास कोई एक चीज़ होती है वी से वन, और जब ज़्यादा चीज़ होती है then we से मैनी। मैनी को हम टू या दो से ज़्यादा चीज़ों को आप मैनी कह सकते हैं। फाइन। Now आपकी स्क्रीन पे देखिए वन एप्पल है तो सामने काउंट कीजिए one two three four, four apples हो गया, तो ये हमारा प्लूरल हो गया। जब हमारी दो या दो से ज़्यादा चीज़ें होती हैं then we से प्लूरल। फाइन। और एक चीज होती है तो हम उसे कहते हैं सिंगुलर। फाइन। Now एक है सामने लिखा हुआ है one ant, three ants, one book and five books. यहाँ देखेंगे जो भी वर्ड आपका पिक्चर में था उसको एस लगा के उसने प्लूरल बना लिया है, तो हम भी इसी तरीके से प्लूरल्स करेंगे। फाइन। यहाँ देखिए आपका वन स्टार है, हमने क्या लिख दिया, फोर स्टार्स। हैट को हमने थ्री हैट्स लिख दिया। हैंड को हम यहाँ क्या लिखेंगे, hens. Then bags and cars. Okay, आप यहाँ देखिए आपके सामने क्या लिखना है, आपको यहाँ पे टिक करना है राइट वर्ड्स को। लाइक हमारा दो ऑप्शन हमें दिया है, एक है kite and second one is kites. तो हमारी कहाँ पे कितनी काइट्स है काउंट करो, वन है, तो हम एक काइट के लिए सिंगुलर वर्ड यूज करेंगे काइट। एंड नीचे देखिए उसकी हमारे कितने रैट हैं कि रैट्स हैं, टू हैं तो प्लूरल हो जाएंगे तो हम रैट्स करेंगे। Then one है तो बाइक हो गया, then cars हो गया। इस तरीके से हम पूरे इनको कंप्लीट करेंगे नीचे तक। Fine. And now this one is activity time, fill in the blanks with this and that. तो यहाँ हमने क्या करना है, यहाँ हमें बर्ड शो करने हैं। यहाँ पे जैसे आपका बर्ड है, यहाँ पे एक हमारा एरो छोटा है, एक हमारा एरो बड़ा है। तो हम यहाँ करते क्या है बेटा, the simple thing is जो चीज हमारे पास होती है और एक होती है उसके लिए हम यूज करते हैं this. This का मीनिंग होता है ये है, ये है, और दैट का मीनिंग होता है वह है, वह है।
वह हम यूज करते हैं दूर की चीज के लिए, ठीक है। नाउ कप है हमारा, थोड़ा सा एरो दूर जा रहा है तो that is a cup use करेंगे। गर्ल पास में है तो दिस इज अ गर्ल। तो हम यहाँ से यूज करना सीखेंगे use of this and use of that, यानी पास के लिए जो हमारी कोई चीज होती है हम उसको यूज करते हैं, उसके बारे में कुछ बात करते हैं तो हम दिस यूज करते हैं, और दूर की चीज के लिए हम यूज करते हैं दैट। नाउ अभी हमने यूज किया था पीछे दिस और दैट यूज किया था, वो हम यूज कर रहे थे किसी एक चीज के लिए। अब यहाँ हमारे पास दो दो चीजें हैं या दो से ज्यादा चीजें हैं। It means we are using these और दोज फॉर द प्लूरल ऑब्जेक्ट्स, ठीक है। लाइक आपका स्क्रीन पे देखिए, ये आपके फ्लावर्स हैं, वन तो नहीं है, ज्यादा है, it means they are plural in form. तो यहाँ हम क्या करेंगे, these are flowers and those are butterflies, ठीक है। तो हम पास की चीजों के लिए जो ज्यादा होंगी वी विल यूज दीज, और हमारी दैट जो हम एक चीज के लिए यूज कर रहे थे दूर की चीज के लिए, यहाँ हम दैट की जगह पे यूज करेंगे दोज, ओके।